देखे बहुत सारे parents, students और हमारे साथ ही हम से पूछते रहते हैं कि सराप का mission क्या है तो मैं यही कहूँगा कि हमारा कोई mission नहीं है हमारे platform पर जो भी student किसी mission के साथ में आता है अगर उसका कोई dream है तो उसका mission फूरा हो जाए बस यही हमारा mission है मैं आज देखता हूँ अगर कोई जारकंड का, UP का, MP का, मद्धेपरदेश का, गुजरात का, बिहार का मेगाले का, राजस्तान का, उडिसा का अगर कोई बच्चा, गाओं का बच्चा, अपने फोन में जीओं का 300-300 रुपे का रिचार्ज करवाता है पढ़ने के लिए तो वो रिचार्ज सिर्फ एक sim का रिचार्ज नहीं होता वो उसके dreams का, आशाओं का, उम्मीदों का, सपनों का रिचार्ज होता है अगर कोई हमारे platform पे ऐसा बच्चा आता है तो हम किसी भी format में उसके dreams को, उसके आशाओं को, उसकी उम्मीदों के recharge को डिचार्ज नहीं करना चाहेंगे हम लोग offline में काम करते थे, अभी भी कर रहे हैं तो हमारे पास में कई बार tempo driver के बच्चा है नरेगा मजदूरों के बच्चा है BPL क्लास के बच्चा है हम लोगों ने जाँ, offline में तो काफी कोस्ट आता है online में तो फिर कुछ कोस्ट नहीं आता है कोस्ट को bear करके हमने उन लोगों को पढ़ाया और select भी हुए हैं आप देख पाएंगे भी कि बहुत सारे student जो है वो यहां से, हमारे यहां से offline में पढ़े के free में select free में पढ़े हैं, select हुए है तो online में भी हमारा सपना यही है अगर किसी को financial problem है, money issue है तो money की बज़े से अगर कोई बच्चा अपनी पढ़ाई नहीं कर पाए यह अपने dreams को पुरा नहीं कर पाए ऐसा कभी ना हो बस यही हमारा mission है, यही हमारा dream है तो कोई साभी student इंदुस्तान के किसी भी state से बिलोंग करता हो डॉक्टर भीमन युकुमावत आपको भरोसा दिलाता है कि अगर आपको कोई financial burden होता है कोई financial issue होता है तो नीट काका आपकी त्यारी में किसी type की कोई restriction रुकावट नहीं आने देगा बस यही mission है और उपरवाले से यही कामना है कि हम लोग हमारे इस mission में कम से कम जो गरीब लोग है उन लोग की मदद करके कम से कम जो हमारा एक नेक mission है उसमें कोई रुकावट नहीं आए